प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो इस सुंदर समय के लिए कि परमेश्वर ने एक बार फिर से हमें ये मौका दिया है कि हम परमेश्वर की आराधना करें। और इस डेली डिवोशन में <coughs> जितने भी मेरे प्यारे भाई बहन इस समय जुड़ते हैं, मैं हर एक को परमेश्वर के हाथों में सौंपता हूँ। ये परमे, ये जो समय परमेश्वर ने मुझे और आपको दिया है, ये समय इसलिए दिया है कि हम परमेश्वर की आराधना करें, परमेश्वर के वचन पर मनन करें, परमेश्वर की संगति हासिल करें और परमेश्वर के द्वारा जो जीवन मुझे और आपको मिला है, उस परमेश्वर के द्वारा दिए गए जीवन का हम क्या कर सकें, धन्यवाद कर सकें। प्रेज द लॉर्ड. परमेश्वर के द्वारा हम सीख सकें परमेश्वर आज मुझसे और आपसे क्या चाहते हैं, परमेश्वर मुझसे और आपसे क्या चाहते हैं और कैसा जीवन वो चाहते हैं कि मैं और आप कैसा जीवन व्यतीत करें। क्योंकि हमारे शरीर के द्वारा, हमारे विचारों के द्वारा, प्रेज द लॉर्ड विजय भैया, जय मसीह की, प्रभु आशीष दे भैया आपको। शरीर के द्वारा, शरीर के द्वारा, विचारों के द्वारा, मुंह के द्वारा, आंखों के द्वारा, कानों की बातों को सुनने के द्वारा बहुत प्रकार से हम क्या करते हैं, गुनाह कर बैठते हैं, गलतियां कर बैठते हैं। मेरे प्रियो, ये ये बातें जो हैं, ये बातें वचन में इसलिए दी गई हैं कि मैं और आप वचन को पढ़ें, सीखें और उसके अनुसार चलें। हालेलुया। तो इससे पहले कि हम वचन की गहराई में चलें, परमेश्वर की उस, उस बात को सीखें, आइए हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद के साथ पिता परमेश्वर आपके चरणों में आते हैं प्रभु, और तेरे बेटे और बेटियों के लिए मैं धन्यवाद देता हूं जो आपने मुझे आशीष के तौर पे एक डेली डिवोशन परिवार के तौर पे दिए हैं कि प्रभु हम मिलें सारे भाई बहन, वचन की रोटी को तोड़ें और आत्मिक भोजन को खा के प्रभु हम तंदुरुस्त होने पाएं। प्रभु धन्यवाद देते हैं इस प्यारे वचन के लिए, इस प्यारी बातों के लिए, तेरे जीवित कलाम के लिए प्रभु जो हमें तू देता है मेरे खुदा। हर एक प्यारे भाई बहन को मैं तेरे हाथों में सौंपता हूं। ये मेरे भाई बहन जो अपने सुंदर समय को, अपने कीमती समय को, मीठी नींद को त्याग कर जो तेरे साथ जुड़ते हैं मेरे प्रभु, इनको आशीषों से भर देना प्रभु। सारी आशीषों के झरोके खोल देना मेरे खुदा इन सब के लिए। क्यों ये प्यारे भाई बहन तेरे बेटे बेटियां तेरे लिए, तेरे वचन के लिए तेरे पास तेरी रात्रि में जुड़ते हैं खुदा। धन्यवाद करते हैं प्रभु।
प्रभु, हमें तो कोई काबिलियत नहीं है, फिर भी आप हमें चुनते हैं, हमें चलाते हैं, हमसे अपने वचन की सेवकाई करवाते हैं, उसके लिए भी धन्यवाद देते हैं। सहायता करना, मदद करना, मुख मेरा वाणी आपके, यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं, आमीन आमीन और आमीन। प्रेज the Lord. और विल्सन पी दास भैया, जय मसीह की, प्रभु बहुत आशीष दे। काफी दिनों के बाद रात्रि में आना हुआ आपका। प्रेज the Lord. परमेश्वर आपको, आपके परिवार को बहुत आशीष और बरकत दे। प्रेज the Lord. तो निकालेंगे लूका रचित सुसमाचार, उसका ग्यारहवां अध्याय और चौंतीस पद। लूका रचित सुसमाचार, उसका ग्यारहवां अध्याय और चौंतीस पद कहता है, तेरे शरीर का दिया तेरी आँख है, तेरी शरीर का दिया तेरी आँख है, इसलिए जब तेरी आँख निर्मल है तो तेरा सारा शरीर भी निर्मल है, परंतु जब वो बुरी है, यानी तेरी आँख बुरी है, तो तेरा सारा शरीर भी अंधेरा है। हाँ मेरे खुदा, तूने वचन के द्वारा हमें समझाया है मेरे प्रिय प्रभु। प्रार्थना करते हैं खुदावंद कि तू अपनी बुद्धि, तू अपना ज्ञान, अपनी समझ हमें दे खुदावंद। हाँ प्रभु, ये शरीर जो दिया गया है, ये आँख जो दी गई है प्रभु, इससे हमारा सारा शरीर, सारा शरीर मेरे प्रियो निर्मल होता है। प्रेज the Lord. निर्मल होता है, क्योंकि जब मेरी आँख से मैं देखूँगा शुद्धता के साथ तो मुझे सब कुछ अच्छा दिखाई देगा, मेरा जीवन स्वस्थ दिखाई देगा, मेरा शरीर स्वस्थ दिखाई देगा, मेरे जो प्यारे भाई बहन हैं वो मुझे अच्छे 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 दिखाई देंगे, मेरे साथ काम करने वाले उनके विचार मुझे अच्छे दिखाई देंगे, उनका चरित्र मुझे अच्छा दिखाई देगा। हालेलुया। किस कारण से? मेरी आँख मेरे शरीर में दी गई है, वो मेरा दिया है, और ये परमेश्वर ने जो दिया दिया है ये बड़ा कीमती है। अगर ये निर्मल है मेरे प्रियो, जब हम किसी से नाराज हो जाते हैं या किसी से हम परेशान हो जाते हैं तो मेरे हम क्या करते हैं? फिर हमें उस व्यक्ति की सारी बातें बुरी लगने लगती हैं, उसकी तरफ देखते हैं तो उससे देखने से चिढ़ आने लगती है, उसे देखने से नफरत होने लगती है लोगों को। हाँ मेरे प्रियो, प्रेज the Lord. अभिषेक भाई जय मसीह की, प्रभु बहुत आशीष दे भाई आपको। वो कहता है तेरी आँख निर्मल है तो तेरा सारा शरीर भी उजाला है, अगर वो बुरी है तो मेरे प्रियो तेरा शरीर भी अंधेरा है। आज मेरी और आपकी दुश्मनी क्यों हो जाती है? कारण ये है कि मेरी आँख गंदी हो गई है, मेरी नजर खराब हो गई है। अगर हम नजरों के द्वारा भी मेरे प्रियो लोगों से नफरत करने लगते हैं, नजरों के द्वारा हम व्यभिचार करते हैं मेरे प्रियो, ये आँख के द्वारा जब हम किसी किसी को देखते हैं गंदी निगाह से तो मेरे प्रियो, वहीं से व्यभिचार आरंभ हो जाता है। हाँ मेरे प्रियो, वो कह रहा है, तेरा सारा शरीर उजाला है, परंतु अगर तेरी आँख बुरी है तो सारा सब कुछ बुरा है, तेरा शरीर भी अंधेरा है। हालेलुया, प्रेज the Lord. मेरे प्रियो, अंधकार से मुझे और आपको बचना है। मेरे प्रियो, खुदा का वचन कहता है, वचन कह रहा है, पौलुस कहते हैं, प्रभु यीशु मसीह ने कहा, परंतु मैं डरता हूँ कि जैसे सांप ने बड़ी चतुराई से हव्वा को बहकाया, वैसे ही तुम्हारा मन उस सीधी और पवित्रता से जो मसीह के साथ होनी चाहिए, कहीं भ्रष्ट न कर दी जाए। हाँ मेरे प्रियो, दूसरा कुरिन्थियों ग्यारह अध्याय तीन पद कहता है, परंतु मैं डरता हूँ, सांप ने जैसे तुम्हारे साथ धोखा किया, हवा के साथ धोखा किया, बुराई कर दी, झूठ बोल दिया, चतुराई के साथ, क्योंकि वह परमेश्वर का विरोधी था। परमेश्वर के विरोध करने के लिए, परमेश्वर की बनाई हुई सृष्टि को बिगाड़ने के लिए मेरे प्रिय उसने ऐसा किया। उसने बड़ी चतुराई से हवा को बहका दिया। उसका मन सीधा था, उसका मन पवित्र था उस समय। लेकिन मेरे प्रियो, जब उसने गुनाह किया, जब उसने पाप किया, तो क्या हुआ मेरे प्रियो? सब कुछ बदल गया और गुनाह इस संसार में आ गए जिसे लोग जानते नहीं थे, जिसे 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 मनुष्य जानता नहीं था, वो इस संसार में आ गया। मेरे प्रियो, हमारा मन परमेश्वर की संगति में रहना चाहिए, परमेश्वर के साथ रहना चाहिए। जैसे हमारा यीशु मसीह पवित्र है, उससे उसी की तरह तरीके से हमारा जीवन होना चाहिए। कहीं शैतान हमारे जीवन को भ्रष्ट ना कर दे, कहीं शैतान हमारे जीवन को बर्बाद ना कर दे, कहीं शैतान हमारे उन बातों को खराब ना कर दे मेरे प्रियो। हालेलुया, प्रेज the Lord. यिर्मयाह नबी की पुस्तक कहती है, हे मूर्ख, क्या कह रही है? हे मूर्ख, निर्बुद्धि लोगों, तुम जो आँखें रहते हुए देखते नहीं और कान रहते हुए सुनते नहीं हो। आज संसार में हम देख रहे हैं बुराई है, पाप है, गुनाह है, व्यभिचार है, गंदगी है, लो, लोभ, लालच, सब कुछ है।
हम जान रहे हैं, लेकिन संसार के सरदार शैतान ने मेरी आँखों, मेरी और आपकी आँखों के सामने क्या डाल दिया है? पर्दा डाल दिया है, ताकि हम भ्रष्ट हो जाएँ, परमेश्वर के विरुद्ध हो जाएँ, परमेश्वर के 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 पास हम ना जा सकें, हम भ्रष्ट हो जाएँ, हमारा जीवन नाश हो जाए। वो कहता है, आँख रखते हुए न देखो और कान सुनते हुए ना सुनो, कान रहते हुए भी ना सुनो। परमेश्वर का वचन मेरे और आपके कानों में पड़ता है, थोड़ी देर हम सुनते हैं, देखते हैं और फिर चले जाते हैं, भूल जाते हैं मेरे प्रियो। परमेश्वर ही मेरे प्रियो वचन कहता है, इसलिए मैंने उसको उसके मन के हट पर, उसकी मन की जिद पर छोड़ दिया। वो अपनी युक्तियों के अनुसार चले, जैसे कि रोमियो आठ इकतीस कहता है, रोमियो पहला अध्याय और उसका अट्ठाईस पद कहता है कि जो मनुष्य, जिन मनुष्य ने परमेश्वर को पहचानना ना चाहा, तो परमेश्वर ने भी उनको उनके निकम्मे मन पर छोड़ दिया। हाँ मेरे प्रियो, परमेश्वर भी निकम्मेपन पर छोड़ देता है, ताकि मनुष्य जो उसने किया है छोड़ दिया है, फंसा रहे गुनाह में। हाँ मेरे प्रियो, और यहाँ वचन भजन संहिता इक्यासी दाऊद राजा कहते हैं, इक्यासी बारह पद में कहता है, इसलिए मैंने उसके मन के हट पर छोड़ दिया है। मैंने परमेश्वर कह रहा मैंने उसके मन की जिद पर छोड़ दिया है कि वो अपनी युक्तियों के अनुसार चले, गलती करता है तो गलती करता रहे, उसको भुगतना है। मेरे प्रियो, चोरी करना, हत्या करना, परस्त्री गमन, लोभ, लालच, छल, लुचपन, कुदृष्टि, निंदा, अभिमान, मूर्खता निकलती है। ये गुनाह है चोरी करना। मेरे प्रियो, लोग लालच में आकर, लोभ में आकर अपने उस विश्वास को तोड़ देते हैं जो उनके मालिक लोग, उनके लोग, उनके लोग उन पर विश्वास करते हैं। ऐसे लोगों का विश्वास वो तोड़ देते हैं जरा से लालच के चक्कर में, लोभ में आकर के। एक भाई को मैं जानता हूँ मेरे प्रियो, अभी कुछ पहले महीने पहलों की बात है, वो कई साल से वहाँ एक जगह पर काम करता था भाई वो, और काम करता रहा, करता रहा, करता रहा। उसके मन में शैतान ने लोभ डाल दिया कि मैं जल्दी से बड़ा व्यक्ति बन जाऊँ।
और जहाँ वो काम करता था मेरे प्रियो, उस मालिक से उसने विद्रोह कर डाला, उसके चीजों का लोभ कर डाला। वो दुकान उनके गो, गो, गोडाउन से सामान चुराने लगा। मेरे प्रियो, वो गोडाउन से सामान चुराने लगा और करते करते कई साल हो गए उसको, और सॉरी कई महीने हो गए। आखिर शैतान के जाल में जब वो बुरी तरह फंस गया मेरे प्रियो, लालच में फंस गया, उसने एक नहीं दस दस चीजें चुरानी शुरू कर दी एक दिन के अंदर। और क्या हुआ, उस दुकान के मालिक ने उसको पकड़ लिया, अपने लोगों को भेज के उसके घर पे भेजा तो उसके घर पे बहुत चोरी का सामान निकला। और क्या हुआ मेरे प्रियो, वो जेल में बंद कर दिया गया, पकड़ लिया गया। लोभ और लालच में आपने विश्वास तोड़ दिया। उस भाई ने अपने मालिक का बारह चौदह साल का विश्वास तोड़ दिया। तो मेरे प्रियो, शैतान तो चाहता है कि मैं और आप बर्बाद हो जाएं। वो चाहता है कि हम देखते हुए ना देखें और हमको कोई सुझाई ना पड़े, यानी हमें कोई चीज समझ में ना आए, शैतान चाहता है, और सुनते हुए भी ना सुने और ना समझे। ऐसा ना हो कि हम समझ जाएं और मन हमारा फिर जाए। हाँ मेरे प्रियो, मनुष्य आज ऐसा कर रहा है। मेरे प्रियो, शैतान तो चाहता है कि मैं और आप बर्बाद हो जाएं, किसी भी रीति से मैं और आप अच्छे ना रहें, चाहता है कि वो बर्बाद कर दे। खुदा के वचन में लिखा हुआ है मेरे प्रियो, प्रेरितों के काम दो छियालीस में, वे प्रतिदिन एक मन होकर मंदिर में इकट्ठे होते थे। आज हमारे भाई बहन जो मसीह भाई बहन है, प्रभु की पवित्र हैकल में नहीं जाना चाहते, नहीं मिलना चाहते। संसार की बातें, संसार की चीजों में नो प्रचार, किसी प्रचार को नहीं सुनना चाहते। टीवी में या अन्य बातों में अपने जीवन को व्यतीत कर रहे हैं। मेरे प्रियो, खुदा का धन्यवाद दीजिए अगर आप लोग इन चीजों के जंजाल में नहीं है, टीवी में या अन्य किसी बात में नहीं है। मेरे प्रियो, जितना समय हो सके आज खुदा को देना है मेरे प्रियो। हालेलुया। वो प्रतिदिन एक मन होकर मंदिर में इकट्ठे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते थे। घर घर रोटी तोड़ने का मतलब ये शारीरिक रोटी की बात नहीं हो रही है मेरे प्रियो। घर घर रोटी तोड़ने का मतलब है कि खुदा के वचन की रोटी जैसे मैं और आप आज तोड़ते हैं रोज, वैसे ही तोड़ते और आनंद और मन की सिधाई से भोजन किया करते थे। ये नहीं कि आज उसके घर में हमने कल खाया था, आज उसके घर में खाएँगे, ऐसा नहीं। मन के साथ सिधाई, कोई कहता था भाई हमारे यहाँ भोजन करो तो करते थे। प्रेज the Lord. मेरे प्रियो, अद्भुत बातें हैं। जैसा लिखा है कि परमेश्वर उन्हें आज के दिन तक भारी नींद में डाल रखा है। आज बहुत से लोग तो परमेश्वर से अलग है मेरे प्रियो, जीवन बर्बाद हो रहे हैं, पूरी रीति से वो नष्ट हो रहे हैं। और ऐसी आँखें दी जो ना देखे और जो कान दिए जो ना सुने। प्रभु का कलाम कहता है मेरे प्रियो, प्रभु का कलाम कहता है मेरे प्रियो, हे सेवको जो शरीर के अनुसार तुम्हारे स्वामी हैं, सब बातों में उनकी आज्ञा का पालन करो। मनुष्य को प्रसन्न करने की नाई दिखाने के कार्य नहीं करो। आज मनुष्य मनुष्य को खुश करने में लगा है मेरे प्रियो। मन की सदाई से परमेश्वर का भय मानो। आज हम मनुष्य का भय मान रहे हैं, आज हम परमेश्वर का भय नहीं मान रहे। मेरे प्रियो, खुदा बाप मुझे और आपको दिन बता रहा है। नीति वचन कहता है, लोभी जन धन प्राप्त करने में उतावली रहता है। इधर से रिश्वत ले लूँ, इधर से पैसा ले लूँ, इसका नुकसान कर दूँ, यहाँ से। आज मनुष्य क्यों ऐसी चीजों में पड़ा हुआ है? यशायाह नबी की पुस्तक उसका छह अध्याय दस पद कहता है, तो इन लोगों के मन को मोटे को मोटे और उनके कानों को भारी कर और उनकी आँखों को बंद कर, ऐसा ना हो कि वो आँखों से देखें, कानों से सुने और मन से बूझे और मन फिर चंगे हो जाए। मेरे प्रियो, आज हमारा मन भारी है, हमारे कान भारी हैं, खुदा के वचन में कोई लगाव नहीं, कोई मर्जी नहीं, खुदा की ओर हम झांकते भी नहीं, उसको देखते भी नहीं। मेरे अजीजों, मेरे प्रियो, अपने मन को फिराने का अवसर है। हम अपने मन को फिराएँ, मन को बदलें, ताकि हमारा जीवन परमेश्वर के दर्शन में हो सके।
दूसरा कुरिन्थियों चार अध्याय चार पद कहता है, और उन अविश्वासियों के लिए जिनकी बुद्धि को इस संसार के ईश्वर ने अंधी कर दी है, ताकि मसीह जो परमेश्वर का प्रतिरूप है। मसीह कौन है? परमेश्वर का प्रतिरूप है। क्योंकि चेलों ने कहा, हमें परमेश्वर को दिखा। उसने कहा, तुम, तुमने क्या मुझे नहीं देखा? जिसने मुझे देखा है, उसने परमेश्वर को देखा है। प्रेज the Lord मेरे प्रियो, पर मसीह जो है, किसका प्रतिरूप है? परमेश्वर का प्रतिरूप है, वचन ने बताया। और शरीर जो तेजोमय उसका क्या है? सुसमाचार का प्रकाशन है। वो मुझे और आपके लिए मेरे प्रियो, गुड न्यूज़, और गुड न्यूज़ मेरे लिए। वो कह रहा है, खुदा बाप ने क्या कहा? मेरी आँखों को खोल दे, दाऊद राजा कह रहा है, मेरी आँखों को खोल दे, मैं तेरी व्यवस्था की अद्भुत बातों को जान सकूँ। आज जो वचन मैं शेयर कर रहा हूँ, या कोई और भाई बहन या बड़े बड़े प्रभु के दास कर रहे हैं, वो अपनी हिम्मत से सामर्थ्य से नहीं कर रहे, किससे कर रहे हैं? ये बुद्धि, ये समझ, ये ज्ञान किसने दिए? परमेश्वर ने दिए। प्रेज the Lord. तो मेरे प्रियो, अपने आप को देखें, जांचें, परखें कि मैं और आप किस स्थिति में चल रहे हैं। हालेलुया, प्रेज the Lord. प्रभु आप सबों को बहुत आशीष और बरकत दे। और आज, आज एक विशेष दिन है, आज सी एन आई डे है, जो कि आज सी एन आई जो तिरपन वर्ष कंप्लीट करके चौवनवें वर्ष में प्रवेश कर चुका है। इसके लिए भी हम परमेश्वर को धन्यवाद दें कि परमेश्वर आपने इस सी एन आई डे को हमें दिखाया है कि हम तिरपन वर्ष पूरा कर सके। हालेलुया। और आज हम चर्च सर्विस में थे, परमेश्वर ने हमें अवसर दिया कि हम अपने Saint Paul church civil lines के अंदर आज इस सेरेमनी को मना सके, इस विशेष दिन का आनंद उठा सके। इसके लिए हम परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना करते हैं कि इस संस्था को परमेश्वर संभाले, इसमें अच्छे अच्छे दासों को भेजे जो ईमानदार हो, प्रभु की सेवा करने वाले हो। आइए हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद के साथ परमेश्वर आपके चरणों में आते हैं। आपकी परिस्थितियों के लिए जो आप हमारे जीवन में आती हैं प्रभु, हम तेरा धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना करते हैं हर एक भाई बहन के लिए जो ऑनलाइन है प्रभु, हर एक पर आशीष और बरकत हो प्रभु जी। आपकी दया हो, आपकी करुणा हो, सबके साथ आप रहें। पिता परमेश्वर प्रार्थना करते हैं विशेष तौर से जितने प्यारे भाई बहन इस समय ऑनलाइन है, जो ऑफलाइन देखेंगे, इन सब पर आशीष हो। विशेषकर जो बीमार हैं, विशेषकर श्री डेविड सिस्टर ने लिखा है, प्रभु जी उनका जो शुगर हाई हो रहा है प्रभु, यीशु मसीह तेरे नाम से उसे हम खंडित करते हैं और प्रार्थना करते हैं कि तू उस बहन को चंगाई दे प्रभु, अपने लहू से शुद्ध कर, हर एक चीजों को कंट्रोल कर प्रभु। प्रार्थना करते हैं भाई विजय कुमार साय के लिए भी प्रभु, आप उनके साथ भी है, जो तकलीफ उनको हुई है, जो परेशानी रही है प्रभु, यीशु मसीह आप आज उस तेरे बेटे को छू और चंगा कर प्रभु, पूरी रीति से स्वस्थ करना मेरे पिता। और भी अन्य कोई भाई बहन बीमार है खुदावंद, मृतक अवस्था में है खुदावंद, तो उसको संभाल और आशीष चंगाई दे। सारी बातों के लिए धन्यवाद देते हैं प्रभु। जो लोग तेरे सुसमाचार का प्रचार करते हैं प्रभु, हर एक के साथ और हर एक की अगुवाई कर। सारी बातों के लिए धन्यवाद देते हैं परमेश्वर पिता के सम्मुख यीशु के नाम से पवित्र आत्मा की अगुवाई में विश्वास के साथ इस प्रार्थना को मांग लेते हैं। आमीन, आमीन और आमीन। प्रेज द लॉर्ड। प्रभु आप सबको बहुत आशीष दे और आ, जितने भी हमारे भाई बहन हैं, मैं सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने इस समय को दिया है। परमेश्वर आप सबको बहुत आशीष दे। और कल थर्सडे है,
सात से आठ सिस्टर रीटा शर्मा,
सात से आठ सिस्टर रीटा शर्मा और रात्रि में
आठ सौ सिस्टर सुगंधा
और रात, रात्रि में आठ से नौ सिस्टर सुगंधा जॉन आगरा से। इन दोनों के लिए आप प्रार्थना कीजिए और हमारे लिए भी कि हम सब मिलकर के वचन की रोटी को तोड़ सके। विजय भैया धन्यवाद, आपको भी प्रभु बहुत आशीष दे, आपके परिवार को आशीष दे। और मैंने सारी आशीषों को आपकी रिसीव किया है। प्रेज द लॉर्ड। परमेश्वर का धन्यवाद हो। परमेश्वर आप सब लोगों को बहुत आशीष और बरकत दे।
मानिक चंद को लिखा है
मानिक चंद जी क्या है, मेरी पत्नी डॉली आईसीयू में एडमिट हैं दिल का दौरा पड़ने के कारण से।
डॉली दिल का दौरा।
आइए हम प्रार्थना करें बहन डॉली के लिए। हम सब भाई बहन प्रार्थना करेंगे एक बार फिर से। Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. धन्यवाद, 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 धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर भाई मानिक, मानिक चंद जी की, उनकी पत्नी बहन डॉली के लिए। खुदावंद प्रभु अपनी दासी पर दया कर जो दिल के दौरे से पीड़ित हुई है। खुदावंद यीशु मसीह अपने लहू की धारा उसके, अ, दिल से मिला दे पिता परमेश्वर, शरीर से मिला दे ताकि जो कुछ रुकावट आई है वो खुल जाए पिता परमेश्वर। तेरे लहू के द्वारा, तेरा लहू जो कलवरी से क्रूस से बहा पिता परमेश्वर, उससे चंगाई मिलने पाए तेरी बेटी डॉली को प्रभु। और कल तेरे भाई के द्वारा ये बात बताई जाए पिता परमेश्वर कि वो चंगी है प्रभु, तूने उन्हें चंगा कर दिया, ये हम विश्वास करते हैं। बहन डॉली के लिए तूने कोड़े खाए हैं, बहन डॉली के लिए तूने कांटों का ताज पहना मेरे पिता, तेरा धन्यवाद करते खुदावंद, तू हमारी इस प्यारी बहन को चंगाई दे। पिताजी के सम्मुख यीशु जी के नाम से पवित्र आत्मा की अगुवाई में इस प्रार्थना को मांग लेते हैं। आमीन आमीन और आमीन।
भाई विजय विजय भैया के परिवार के लिए।
और एक प्रार्थना और करेंगे विजय भैया के लिए। और भैया ने लिखा है कि उनके परिवार के लिए कि वो प्रभु में बढ़े। प्रेज द लॉर्ड. परमेश्वर तेरे दास भाई विजय कुमार द्विवेदी जी को तेरे हाथों में सौंपते हैं। हमारे भाई पर तेरी आशीष और बरकत हो खुदावंद। तेरे भाई को तेरे चरणों में लाते हैं, उनके परिवार को तेरे चरणों में लाते हैं खुदावंद। हम सब भाई बहन पिता परमेश्वर तेरे वचन, तेरे नाम और तेरे कामों में बढ़ने वाले पढ़ सके। पिता परमेश्वर तेरे भाई, तेरे बेटे यीशु मसीह, तेरे बेटे विजय कुमार द्विवेदी जी, जो कि प्रभु तेरे दास के बेटे हैं खुदावंद, उनके पिताजी ने बड़ी सेवकाई करी खुदावंद, उसके लिए भी धन्यवाद देते हैं प्रभु। प्रार्थना करते हैं भैया के जीवन के लिए, भैया की हमारी अजीज भाभी के लिए, उनके बच्चों के लिए कि ये परिवार खुदावंद यीशु मसीह आप में और बढ़े और और बढ़े और बढ़े प्रभु। हर एक बाधाओं से दूर करना खुदावंद। हाँ खुदावंद, तेरी ओर ताकने वाले बन सके मेरे पिता। प्रार्थना करते हैं इस परिवार को तू उठा अपने साथ संगति में ले खुदावंद। जो भी कमी है, जो भी घटी है, तू समझा उनको पिता परमेश्वर अपने वचन के द्वारा, ताकि उस कमी घटी को दूर करके प्रभु तेरे वचन में तेरे साथ लौलीन होकर आगे बढ़ने वाले बन सके। इस परिवार को अपने लहू के बाड़े में रखना, एक एक जन को, आ, भैया को, भाभी को, बिटिया को, उनके बेटे को, उनकी बहू को और परिवार में अन्य और कोई सदस्य है प्रभु, उन सबको भी तेरे हाथों में सौंपते हैं। सबको आशीष और बरकत देना खुदावंद, अपने लहू के बाड़े में रखना, ताकि ये विश्वास, विश्वासी परिवार और विश्वास में बढ़ने वाला बन सके। पिताजी के सम्मुख यीशु जी के नाम से पवित्र आत्मा की अगुवाई में इस प्रार्थना को मांग लेते हैं। आमीन, आमीन और आमीन। Praise the Lord, hallelujah. Thank you. आप सबों को भी प्रभु बहुत आशीष दे, बरकत दे और अपने अनुग्रह में रखे। और रोज 10 से 10:30 बजे प्रभु में होते हुए हम सब रोज मिले, ताकि प्रभु के वचन की रोटी हम लगातार तोड़ते रहें। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, जय मसीह की।